जय हिंद दोस्तों, मैं पुष्पेंद्र कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel friend zone biology पे। तो जैसा कि प्रोटोजोआ की सीरीज चल रही है, उसमें हम बात करते हैं, सबसे लास्ट में हम बात किए थे ट्रिपेनोसोमा के बारे में। ट्रिपेनोसोमा के बारे में हमने आपको डिस्कस कराया। उसके बाद में ट्रिपेनोसोमा से कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं वह भी आप लोगों को हमने बताया। तो ट्रिपेनोसोमा की बात हो गई थी, अगर वीडियो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो को देख सकते हैं आप लोग। उसके बाद में नेक्स्ट आता है हमारा Leishmania. Leishmania की तीन स्पीसीज होती हैं, तीनों में से किसी न किसी से कोई क्वेश्चन पुटअप हो जाता है, चाहे वो TGT हो, चाहे PGT हो, चाहे आपका GIC हो, चाहे आप LT grade biology के स्टूडेंट हो, आप तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, ये वीडियो को पूरा देखिएगा। तो पहला है Leishmania डोनोवनी। Leishmania डोनोवनी से क्वेश्चन कौन सा पूछा जाता है? तो Leishmania डोनोवनी से यह क्वेश्चन बन सकता है कि काला आजार जो है वो किससे फैलता है। तो काला आजार का जो रोग कारक होता है, पैथोजन कौन होता है, तो वो होता है Leishmania डोनोवनी। और काला आजार का एक और नाम होता है, वो है हमारा डमडम फीवर। तो डमडम फीवर भी पूछ सकते हैं कि डमडम फीवर किससे फैलता है, तो जो डमडम फीवर है वो हमारा Leishmania डोनोवनी से फैलता है। पहला पॉइंट ये क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। दूसरा पॉइंट हो सकता है वेक्टर, वाहक, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान तक, एक से दूसरे में जो डिजीज होती है वो कैसे फैलती है, किसके द्वारा फैलती है। तो वाहक, वाहक कौन होता है, वो होती है हमारी सैंड मक्खी, जिस सैंड फ्लाई मतलब बालू मक्खी, जिसका बोटेनिकल साइंटिफिक नेम है फिलोबोटेमस अर्जेंटिपीस। उसके बाद में एक आते हैं कि क्वेश्चन पूछ सकता है कि जो काला आजार रोग है उसका रिजर्व होस्ट कौन सा होता है। तो काला आजार जो है या जो भी इसका पैथोजन का जो तुम्हारा है, इसका क्या नाम, Leishmania डोनोवनी। Leishmania डोनोवनी का रिजर्व होस्ट कौन कौन से होते हैं, रिजर्व होस्ट तुम्हारे कौन से हैं, कैट एंड डॉग्स जो हैं इसके रिजर्व होस्ट होते हैं। नंबर नेक्स्ट आता है कि पैरासाइट रहता कहाँ है। क्वेश्चन बन सकता है कि पैरासाइट जो होता है वो कहाँ पाया जाता है या कहाँ रहता है। तो पैरासाइट जो होता है लीवर सेल में पाया जाता है तुम्हारा, स्प्लीन में देखने को जिसको हम बोलते हैं तिल्ली, स्प्लीन को हम क्या बोलते हैं, तिल्ली, इसे इमरजेंसी ब्लड बैंक भी बोलते हैं। उसके बाद में लिम्फ सिस्टम, दो प्रकार के सिस्टम होते हैं, एक तो तुम्हारा होता है circulatory system, blood circulatory system, दूसरा तुम्हारा होता है लिम्फ सिस्टम। तो लिम्फ सिस्टम भी में ये देखने को मिलता है, तो कहाँ मिलेगा तुमको, लीवर सेल में मिलेगा, स्प्लीन में मिल सकता है और लिम्फ सिस्टम में भी यह रहता है। ये बात हो गई Leishmania डोनोवनी की। अब Leishmania ट्रॉपिका की बात करते हैं। Leishmania ट्रॉपिका से कौन कौन सी डिजीज होती है, तो इससे तुम्हारी डिजीज होती है स्किन लीशमानियासिस। स्किन लीशमानियासिस, Leishmania से होने वाली डिजीज, और किस किसको रोग करती है, स्किन में डिजीज करती है, तो इसे हम स्किन लीशमानियासिस भी बोल सकते हैं। और इसे कौन नाम से जाना जाता है, इसे हम क्यूटेनियस ओरिएंटल सॉर भी कहते हैं। तो क्वेश्चन बन सकता है कि क्यूटेनियस ओरिएंटल सॉर ये रोग किसके द्वारा होता है, तो ये रोग होता है Leishmania ट्रॉपिका के द्वारा। पहली बात, इसका वेक्टर कौन सा होता है, इसका वेक्टर भी कौन सा है तुम्हारा Leishmania डोनोवनी का, जो तुम्हारा डमडम फीवर या काला आजार, फिलोबोटेमस बालू मक्खी जो इसका होस्ट वेक्टर है। उसके बाद में पैरासाइट कहाँ रहता है, यह कहाँ रहेगा, endothelial cell of skin capillaries. Endothelial cell जो इंडोथी कैपिलरीज, जो स्किन की कैपिलरीज की इंडोथीलियल सेल होती हैं उनमें यह रहता है। तीसरी बात, तीसरी स्पीसीज है लीशमानिया ब्राजीलियंसिस। लीशमानिया ब्राजीलियंसिस। तो लीशमानिया ब्राजीलियंसिस से कौन सी डिजीज होती है, इससे होती है म्यूकोक्यूटेनियस लीशमानियासिस। म्यूकोक्यूटेनियस लीशमानियासिस या इससे क्या बोला जाता है, स्प्यूंडिया भी बोला जाता है। तो उसके बाद में इसका वेक्टर कौन सा आएगा, इसका भी वेक्टर तुम्हारा बालू मक्खी या सैंड फ्लाई फिलोबोटेमस तुम्हें होगा। उसके बाद में पैरासाइट कहाँ रहता है, तो पैरासाइट जो पाया जाता है वो रहता है skin and mucous membrane of nose. जो म्यूकस मेम्ब्रेन नोज की, नाक की म्यूकस मेम्ब्रेन होती है उसमें पाया जाता है। उसके बाद में माउथ की जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है उसमें भी देखने को मिलता है। उसके बाद में तुम्हारी फैरिंग्स, फैरिंग्स ग्रसनी, और यह फैरिंग्स जो हो स्ट्रक्चर है या ऑर्गन है जो भी कह सकते हो स्ट्रक्चर है, ये तुम्हारे respiratory system, respiratory system and digestion system दोनों का कॉमन अंग है। फैरिंग्स ग्रसनी यहाँ पे स्थित होती है, इसके अंदर स्थित होती है, कॉमन स्ट्रक्चर होता है। यहाँ से विंड पाइप के लिए हवा जाती है, मतलब ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज होता है जो नाक के द्वारा हवा भी पास होती है, इसके साथ साथ में खाना भी यहाँ जाता है। तो फैरिंग्स क्लियर हो गया। रिस्पायरेटरी एंड डाइजेशन का कॉमन अंग है। दूसरे नंबर पे बात आती है स्प्लीन की। स्प्लीन को और किस नाम से जाना जाता है, इसे इमरजेंसी ब्लड बैंक के नाम से जाना जाता है। बात हो गई, एक बार और रिवीजन करा देते हैं। लीशमानिया डोनोवनी से काला आजार रोग होता है, या इसे डमडम फीवर कहते हैं। वेक्टर इसका सैंड फ्लाई है या फिलोबोटाइमस। उसके बाद में डॉग एंड कैट इसके रिजर्व, रिजर्व होस्ट हैं। पैरासाइट कहाँ रहता है, लीवर सेल, स्प्लीन और लिम्फ सिस्टम में रहता है। उसके बाद में लीशमानिया ट्रॉपिका, लीशमानिया ट्रॉपिका से स्किन लीशमानियासिस जिसे हम क्यूटेनियस ओरिएंटल सॉर भी कहते हैं। वेक्टर इसका सैंड फ्लाई, अगर लीशमानियस कोई भी डिजीज है उसका वेक्टर तुम्हारा कौन सा हो जाएगा, सैंड फ्लाई ही होगा। कहाँ रहता है, endothelial cell of skin capillaries, skin capillaries के इंडोथीलियल सेल में पाया जाता है। तीसरा तुम्हारा लीशमानिया ब्राजीलियंसिस होता है, इसकी डिजीज कौन सी, म्यूकोक्यूटेनियस लीशमानियासिस कहते हैं, या इसे और नाम दिया जाता है स्प्यूंडिया भी नाम दिया जाता है। वेक्टर इसका फिर वही फिलोबोटाइमस हो गया। सैंडफ्लाई पैरासाइट कहाँ रहता है, स्किन जो नोज माउथ और फेरिंग्स की जो तुम्हारी म्यूकस मेम्ब्रेन है इसमें यह पाया जाता है। और फेरिंग्स क्या होता है, रिस्पायरेटरी एंड डाइजेशन का कॉमन अंग है। स्प्लीन को हम क्या बोलते हैं, इमरजेंसी ब्लड बैंक भी बोलते हैं। तो बात हो गई इतनी क्लियर। अब बात करते हैं नेक्स्ट की, जो तुम्हारा होगा जियार्डिया।
तो जियार्डिया के बारे में बात करेंगे या डिस्कस करेंगे, वो नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को डिस्कस कराएंगे। और इसको क्या है कि नोट करते हुए चलेंगे आप सभी लोग, वीडियो पॉज करके नोट कर लीजिएगा, बहुत अच्छे से नोट्स बनाइएगा और पढ़िएगा और सिलेक्शन लीजिएगा। तो आज के लिए सिर्फ इतना है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। जाने से पहले अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल आइकन को दबाएं ताकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन मिल सके आप लोगों को सबसे पहले। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।